उत्तर प्रदेश चुनाव के पहले चरण के मतदान में 20 फीसद से अधिक वोटिंग होने की खबरें आ रही है। बड़ी खबर उत्तर प्रदेश से। पहले चरण में मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के 16 उम्मीदवार हैं, जिनमें इकराम कुरैशी थाना भवन विधानसभा से हैं, भीम सिंह बलियावन बुढ़ाना विधानसभा से हैं, ताहिर अंसारी चरथावल विधानसभा से हैं, इंतजार अंसारी मुजफ्फरनगर विधानसभा से हैं, रफात खान सिवाल खास विधानसभा से हैं, जीशान आलम सराधना विधानसभा से हैं, विनोद जाटव हस्तिनापुर विधानसभा से हैं, तस्लीम अहमद किट्ठौर विधानसभा से हैं, इमरान अंसारी मेरठ सिटी विधानसभा से हैं, अनीस अहमद छपरौली विधानसभा से हैं, डॉक्टर मेहताब अली लोनी विधानसभा से हैं, मनमोहन झा गामा साहिबा विधानसभा से हैं, हाजी आरिफ धौलाना विधानसभा से हैं, फुरकान चौधरी गढ़मुक्तेश्वर विधानसभा से हैं, दिलशाद अहमद सिकंदराबाद विधानसभा से हैं, शाकिर अली बरौली अलीगढ़ विधानसभा से हैं। मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के इन उम्मीदवारों के विधानसभा में मतदान हो रहा है। अब तक जो है मेरठ की जो खबरें आ रही है वहां पर 20 फीसद से अधिक वोट प्रतिशत है। आपको बताते चले, मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन जो है इस बार जो पहले चरण के उम्मीदवार उतारे हैं पश्चिमी उत्तर प्रदेश में, ख़ास तौर पर मुजफ्फरनगर के तीन विधानसभाओं में अपने उम्मीदवार उतारे हैं, तो वहीं मेरठ में जो है पांच विधानसभा में मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन का जो है उम्मीदवार है। इसमें ख़ास तौर पर इस बार जो सुर्खियों में रहा है सिवाल खास, सराधना, हस्तिनापुर, किठौर विधानसभा, ये इन विधानसभा में काफ़ी जो है जो है मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ने मेहनत की है। बैरिस्टर Asaduddin Owaisi साहब गाज़ियाबाद विधानसभा में दो विधानसभा में अपने उम्मीदवार उतारे हैं, साहिबाबाद और लोनी विधानसभा में। तो वहीं हापुड़ के दो विधानसभा धौलाना और गढ़मुक्तेश्वर आते हैं, अलीगढ़ में बरौली, बुलंदशहर में सिकंदराबाद। तो इन विधानसभा में कहीं ना कहीं मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के उम्मीदवार हैं और दिगर राज और पूरे AIMIM के कार्यकर्ता लोगों से अपील कर रहे हैं उत्तर प्रदेश के, पश्चिमी उत्तर प्रदेश के लोगों से कि इस बार मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन को विकल्प के तौर पर जो है अपील कर रहे हैं कि इस बार मजलिस को वोट देंगे। लेकिन उत्तर प्रदेश के लोगों के हाथ में आज फैसला है, जनता के हाथ में बिल्कुल फैसला, और फैसले के घड़ी आज है। बीस फीसद से अधिक मतदान होने की खबरें आ रही है। अब मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के हक में कितने लोग फैसला कर रहे हैं, लेकिन कोई कमी कसर बैरिस्टर Asaduddin Owaisi साहब वहां के लोगों में सियासी बेदारी और चुनाव प्रचार में नहीं छोड़ा है और ख़ास तौर पर पूरा आईना दिखाया है बैरिस्टर Asaduddin Owaisi साहब, और सभी लोगों की निगाहें हैं इन सोलह सीटों पे। आज जो मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के उम्मीदवारों का वोट होना है और जिस नामों को हमने आपके सामने रखा है, इन विधानसभा बिल्कुल सुर्खियों में रहा है। बैरिस्टर Asaduddin Owaisi साहब पूरी ताकत अपना इस विधानसभा में चुनाव प्रचार के दौरान झोंक दिया है। कहीं ना कहीं वहाँ के लोग आज फैसला लेंगे और मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन को पूरा उम्मीद है बैरिस्टर Asaduddin Owaisi साहब को कि उत्तर प्रदेश के पश्चिमी उत्तर प्रदेश के लोग जो है बेहतर फैसला लेंगे और जो फैसला आज ले रहे हैं लगातार जो है लोग अपील कर रहे हैं कि मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन को लेकर और पहली दफ़ा उत्तर प्रदेश के पश्चिमी उत्तर प्रदेश में चुनाव में मजलिस हिस्सा ले रही है। फ़िलहाल जो है वहाँ पर जो है मतदान हो रहा है, बड़ी तादाद में लोग आ रहे हैं। सुबह से ही जो है वोट का प्रतिशत जो है धीरे धीरे बढ़ रहा है। पहले 10 फीसद, पंद्रह, अब 20 फीसद से अधिक जो है मतदान होने की खबरें आ रही हैं। फिलहाल आपको बताते चले मजलिस के दूसरे चरण की तैयारी है और 14 फरवरी को मतदान होना है। आज बैरिस्टर Asaduddin Owaisi बिथरी विधानसभा जो बिथरी बरेली जो है बिथरी विधानसभा में सभा करेंगे और संभल विधानसभा में सभा करेंगे। लगातार उत्तर प्रदेश में अब सभाएं हो रहा है। मजलिस के राष्ट्रीय अध्यक्ष बैरिस्टर Asaduddin Owaisi अब दूसरे चरण के उम्मीदवारों पर पूरी निगाहें डाले हैं। फिलहाल हम फिर आपको नेक्स्ट अपडेट के साथ मिलेंगे। उत्तर प्रदेश चूँकि मतदान हो रहा है पहले चरण का और लगातार हम अपडेट आपको दिखाने बताने का प्रयास करेंगे। फिलहाल the message news में नए हैं तो सबसे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब करें, अच्छा लगे तो लाइक करें, दोस्तों को शेयर करें। खुदा हाफिज़।